Hello students, how are you? I hope you all are doing good. This is your third lecture and in this lecture we are going to learn about numbers 1 to 100. कल आपको नंबर्स बताए गए थे कि नंबर्स क्या होते हैं और डिजिट क्या होती हैं। नंबर्स और डिजिट के बीच डिफरेंस बताया गया था। आज आपको नंबर्स लर्न करने हैं वन टू हंड्रेड तक। तो आपको इमेज दे दी जाएगी, आपको वहाँ से नंबर्स राइट करने हैं अपनी नोटबुक पर एंड then उसको लर्न करना है। Okay, this is your first homework. Next, fill in the missing numbers. आपको मिसिंग नंबर्स फिल करने हैं। मिसिंग माने सभी लोग जानते होंगे, मिस हो जाना। ओके, तो मिसिंग नंबर्स फिल करने हैं आपको। तो आपको वन दिया हुआ है, वन के बाद क्या आता है? वन के बाद क्या आता है? टू। तो कौन सा नंबर मिस था यहाँ? टू। ओके, उसके बाद टू के बाद क्या आता है? थ्री। तो कौन सा नंबर मिस था यहाँ? थ्री। थ्री के बाद फोर, देन उसके बाद five, next six, next seven. Seven आपको फिल करके दिया हुआ है तो सेवन आपको फिल नहीं करना है। सेवन के बाद जो नंबर आता है नेक्स्ट नंबर उसका क्या होगा? एट। एट के बाद नाइन, नाइन के बाद क्या आता है? टेन। ओके, तो ये नंबर्स मैंने आपको फिल करके बताए हैं। ये आपके मिसिंग नंबर्स थे जो बीच में मिस थे, उन्हें फिल किया हुआ है। ओके, ऐसे ही आपको ये पूरी टेबल्स आपको खुद फिल करनी है। तो ये भी आपका होमवर्क है, आपको ये पूरा टेबल फिल करना है। आप अपनी नोटबुक पर इसे राइट करेंगे पूरी टेबल को, देन उसके बाद उसे फिल करेंगे। ओके, नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है fill in the missing numbers. जैसे आपने ऊपर मिसिंग नंबर्स फिल किए हैं वैसे ही यहाँ भी फिल करने हैं, बट क्या कंडीशन दी हुई है? बाय काउंटिंग फॉरवर्ड और बैकवर्ड। लेकिन आपको फॉरवर्ड और बैकवर्ड वे में फिल करनी है। फॉरवर्ड, फॉरवर्ड मीन्स क्या होता है? फॉरवर्ड मीन्स आगे, जो चीज़ आगे जाती है उसे फॉरवर्ड कहते हैं। एंड देन बैकवर्ड क्या होता है? बैकवर्ड मीन्स पीछे। तो बैकवर्ड जो पीछे जाता है वो आपका बैकवर्ड होता है। तो जैसे 51 के बाद 52, काउंटिंग सभी को लर्न होनी चाहिए अच्छे से। तो 51 के बाद क्या आता है? 52। 52 के बाद क्या आता है?
फिफ्टी थ्री। तो ये आपका कौन सा वे हो गया? फॉरवर्ड वे। ये आगे काउंटिंग हो रही है तो इसे फॉरवर्ड वे कहेंगे, ठीक है। तो या फिर ऐसे भी कर सकते हैं आप कि फॉरवर्ड काउंटिंग जब आप करते हैं, फॉरवर्ड मिसिंग नंबर्स फिल करेंगे तो उसमें वन नंबर ऐड किया जाता है। जो जैसे आपको ये फिफ्टी वन नंबर दिया हुआ है, फिफ्टी वन में अगर आप वन नंबर ऐड करेंगे तो आपको नेक्स्ट नंबर मिल जाएगा। वन में वन ऐड करेंगे कितना होगा? टू एंड then five. तो आपका नेक्स्ट नंबर क्या होगा? फिफ्टी टू। ऐसे ही आप इसमें फिफ्टी टू नंबर दिया हुआ है, इसमें भी वन नंबर ऐड कर देंगे अगर आप तो two and one three, one two और ये उसमें ऐड किया जाएगा one two three, total three and then five. तो कौन सा नंबर नेक्स्ट होगा? फिफ्टी थ्री। ऐसी ही फिफ्टी थ्री में ऐड करेंगे वन तो फिफ्टी फोर, फिफ्टी फोर में वन नंबर ऐड किया जाएगा फिफ्टी फाइव, फिफ्टी फाइव के बाद फिफ्टी सिक्स, फिफ्टी सिक्स के बाद सेवन आपको फिल के दिया है ऑलरेडी, फिफ्टी सेवन फिल नहीं करना। सेवन के बाद क्या आता है? फिफ्टी एट, और फिफ्टी एट में वन नंबर ऐड करेंगे। फिफ्टी एट में आप वन नंबर ऐड करके देखिए, एट में वन ऐड करेंगे तो नाइन, फिफ्टी नाइन कौन सा नंबर आएगा? फिफ्टी नाइन, फिफ्टी नाइन के बाद सिक्सटी। ओके, तो ये आपका फॉरवर्ड वे है। फॉरवर्ड वे में ये मिसिंग नंबर्स फिल किए हुए हैं। ऐसे ही आपको नेक्स्ट रो दी गई है ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर के बाद क्या आता है? ट्वेंटी फाइव। तो ये इससे ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव के बाद ट्वेंटी सिक्स मीन्स आपकी काउंटिंग आगे जा रही है। तो मैं कौन सा वे हुआ ये? फॉरवर्ड वे। ट्वेंटी फोर के बाद ट्वेंटी फाइव, फिर ट्वेंटी सिक्स, ट्वेंटी सिक्स में वन नंबर ऐड करेंगे तो क्या होगा? Six and one seven and two, कितना आया? ट्वेंटी सेवन। ट्वेंटी सेवन के बाद क्या आएगा? ट्वेंटी एट, ट्वेंटी एट के बाद ट्वेंटी नाइन, ट्वेंटी नाइन के बाद क्या आएगा आपका? थर्टी। ओके, और थर्टी में वन नंबर ऐड करेंगे तो थर्टी वन, थर्टी वन में वन नंबर ऐड किया जाएगा थर्टी टू, थर्टी टू के बाद थर्टी थ्री। ओके, तो आपको फॉरवर्ड वे समझ में आया कि फॉरवर्ड मिसिंग नंबर्स कैसे फिल करते हैं। नेक्स्ट आपका एक बैकवर्ड वाला एग्जाम्पल देखेंगे। जैसे ये आपका बैकवर्ड में है, देखिए आप नाइनटीन, नाइनटीन के बाद एटीन आते हैं कि नाइनटीन से पहले एटीन आते हैं? नाइनटीन से पहले एटीन आते हैं आपके। तो ये बैकवर्ड हुआ, ये पीछे को जा रही है आपकी काउंटिंग, तो इसलिए ये बैकवर्ड वे है। और बैकवर्ड वे में आप जैसे फॉरवर्ड वे में वन नंबर ऐड करते हैं, वैसे ही बैकवर्ड वे में वन नंबर सब्ट्रैक्ट किया जाता है। अब आप नाइनटीन में वन नंबर सब्ट्रैक्ट करेंगे, नाइन में से वन सब्ट्रैक्ट करेंगे तो eight and one. तो कौन सा नंबर मिला? एटीन। तो एटीन आपका नेक्स्ट नंबर दिया हुआ है। तो आपका ये कौन सा वे है? बैकवर्ड वे। नाइनटीन से पहले एटीन आता है। अब एटीन में वन नंबर सब्ट्रैक्ट करेंगे तो कितना आएगा? सेवनटीन। तो क्या फिल किया जाएगा नेक्स्ट? सेवनटीन। और सेवनटीन में वन नंबर सब्ट्रैक्ट करेंगे तो सिक्सटीन। सिक्सटीन में वन नंबर सब्ट्रैक्ट करेंगे तो फिफ्टीन। आपको वन वन नंबर सब्ट्रैक्ट करके देखना है, ठीक है? फिफ्टीन के बाद, फिफ्टीन से पहले, फिफ्टीन से पहले क्या आएगा? फोर्टीन। उसके बाद थर्टीन, उसके बाद ट्वेल्व, उसके बाद इलेवन, उसके बाद टेन। टेन आपको फिल करके दिया हुआ है। अगर आप इस वे में देखेंगे तो ये आपका कौन सा हुआ? बैकवर्ड वे। और बैकवर्ड वे का जस्ट रिवर्स मीन्स जस्ट उल्टा क्या होता है? फॉरवर्ड वे। आप अगर इधर से देखेंगे तो फॉरवर्ड वे में जाएगा, जैसे टेन, फिर eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen. तो ये आपका कौन सा वे हुआ? फॉरवर्ड वे। और बैकवर्ड पीछे की ये, यही काउंटिंग आपने पीछे से स्टार्ट की हुई है, तो ये आपका बैकवर्ड वे हो गया। ये थ्री मैंने आपको फिल करके बताए हैं, ये थ्री आपको होमवर्क में फिल करने हैं, यही आपका होमवर्क होगा। ये इमेजेस आपको, ये इस टेबल की इमेज और ये टेबल की इमेज आपको दे दी जाएगी, आपको ये होमवर्क में करना है। और नंबर्स की टेबल दी जाएगी, वहाँ से आपको देखकर राइट करने हैं नंबर्स वन टू हंड्रेड और उन्हें लर्न करना है। Okay, good bye, thank you.